हmême पूलालो की आप सबके स्वागतत के आज हम सबानाते हैं लेंगुडा की रेसिपी देडिक से इससे अले पहाडहाताईोर। तो आज मैं एक नए तरीका से बनाऊंगी यह लिंगुड़ा के रेशिपी मैं आज पोस्ता के साथ बनाऊंगी तो फ्रेंट्स आप लास्ट तक देखते रहें वीडियो यह जो लिंगुड़े है इसके जो नरम पत्ते है और यह नरम भाग है जो इसको हम इस तरह से तोड़ लेते हैं और इसका जो यह कड़क भाग है इसको हम यूज नहीं करेंगे इसको साइड मेराग देते हैं और इस तरह से सारी लिंगुड़े के हम तोड़ लेते हैं तो यह तोड़ लिया है अभी इसको हम आच्छे तरह से तीन से चार बार्स पानी से धोलेना है तो यह देखे फिरेंस धोलिया है अभी इधर मेंने कड़ाई पे पानी गरम करने के लिए रखे है और इस पानी में हम यह लिंगूर के साग को इस पे डालके उबालेंगे ज्यादा नह कीड़े वगरा कुछ होते है तो इसलिए उबालना जरूरी है तो इस तरह से आप उबाल लीचिए यह देखे एक उबाल आ चुके है अभी इसको हम एक प्लेट में निकल लेते है यह जिसका जो जाग है इसको हम हाटा देते है इस तरह से और इस साग जो है इसको हम इस तर से निकाल के एक प्लेट में रख लेते हैं तो यह देखे फ्रेंट्स और यह जो पानी है इसको हम यूज नहीं करेंगे और इधर कड़ाई गरम हो चुके हैं कड़ाई पे हमने दो चामत सो शुका तेल डाल दिया है आप अपने पसंद के तेल से पका सकते हैं तेल गरम हो जाने के बाद इस पे डाल देते हैं दो लाल मिच सुखे हुए और लाल मिच को थोड़ा सा भून लेना है और यह भून जाने के बाद हम इस पे डालते हैं लसुन की कलिया लसुन की कलिया कुठके डलना होता है यह बहुत ही टेस्टी होता है फ्रेंज कोई भी साग पे अगर लसुन डलते हो तो बहुत ही टेस्टी बनते है और उसके बाद डाल देते हैं एक प्याज जो मैंने लंब चुके हैं और इस पिर डाल देते हैं हल्दी पोड़र अधा angles और हमस्नातों जाल धाले सांगे हं तो इसको न कुल फिर मुछल लेते हैं जो के लेता कुल हमस्नी उसके देख्यार ये लेकल闵ाकर ऑगता गालेटे के अलू के साथ बहुत ही टिस्टी बनते हैं तो मैंने मीडियम साइज के अलू लिये हैं दो इसको लंबिया कर्स से काट लिया है और उसके साथ मेने दो हरा मिर्स भी लिया है और यह सब इसके साथ मिक्स कर देते हैं तो देखे फ्रेंट्स यह हाई फ्लेम में हमको यह दो मिनिट तक इस तरह से भून लेना है और भूनने के बाद इसका जो साग है वो थोड़ा घटता है तो घट जाने के बाद ही हम इस पर नमक डालेंगे तो देखे फ्रेंट्स अभी स्वादनुसर नमक डाल देते हैं और इसको भी हम दो मिनिट तक और भून लेना है इस तरह से और उसके बाद हम ढखके पकाएंगे दोस मिनिट तक तो फिर्ट्स यह देखिए भून चुके है अभी इसको हम ढख देते हैं तो फ्रेंट्स दोस मिनिट हो चुके हैं तो यह देखिए फिर्ट्स बहुत अच्छे कालार आ चुके हैं यह देखिए थोड़ा चला लेते हैं इस तरह से इस तरह से आप चेक कर सकते हैं आलू पाग्या या नहीं तो आलू अच्छे दरह से पाग्या है और अभी एक कढ़ाई में हम पोस्तों को फ्राइब कर लेत से पोस्ता को ज्यादा नहीं भूनना है थोड़ा सब भून लेना है और इसको दर्दरणा करके पीछ लेना है यह देखिए फ्रेंस यह बून चुके है वैने पीछ लिया है और अभी इसको साथ मेक्स करते हैं और यह डालने के बाद हम 2 मिनिट तक इसको फिर से भून लेत हैं अभी हम मीडियाम फ्लेम में भून रही हूं तो यह देखें इस तरह से भून लेना है बहुत ही टेस्टी बनता है यह लिंगुडे अलू और पोस्ता के साथ अगर बनाते हो तो फ्रेंड्स आप एक बार जरूर ट्राइ कीजिएगा और कोमेंट में जरूर बताएगा ना भूलिए तो फ्रेंड्स थेंक्यू सो माच मेरे यह वीडियो देखने के लिए